और इस वक्त की एक बड़ी खबर मुहाली में 24 घंटे में दूसरा धमाका हुआ है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है मुहाली से जहां एक और धमाका हुआ है तो 24 घंटे में ये दूसरा धमाका है और लगातार कहा जा रहा है कि पंजाब में तनाव बनाने की ये कोशिश सियासत भी इस पर हो रही है लेकिन इस वक्त जो जानकारी मिल रही है उसके मताबिक मुहाली में एक और धमाका हुआ है तो 24 घंटे में ये दूसरा धमाका हुआ है पंजाब के मुहाली से ये खबर इस वक्त आ रही है जहां एक और ब्लास्ट हुआ है थोड़ी देर पहले ही ये धमाका हुआ तो 24 घंटे में ये दूसरा धमाका है जो चिंता बढ़ाता है तो इस वक्त की बड़ी खबर पंजाब से आ रही है पंजाब के मुहाली में 24 घंटे के अंदर दूसरा ब्लास्ट हुआ है जो जानकारी मिल रही है उसके मताबिक अपसे कुछी देर पहले ये ब्लास्ट हुआ है और इस तरीके से 24 गंटे के अंदर ही दो ब्लास्ट होना चिन्ता जनक है पंजाब के मोहाली से इस वक्त की बड़ी खबर जहां दूसरा धमाका हुआ है तो 24 गंटे के अंदर दूसरा धमाका जो आप से थोड़ी देर पहले हुआ है पंजाब के मोहाली में एक और धमाके की खबर मोहाली में थोड़ी देर पहले धमाका हुआ और 24 गंटे के अंदर ये दूसरा धमाका है मोहाली में इंटेलिजन्स दफ्तर के बाहर ब्लास्ट होने की जानकारी और जिस तरीके से ये 24 घंटे के अंदर दूसरा धमाका हुआ है, कहीं न कहीं पंजाब में तनाव की स्थिती उत्वन हो रही है पंजाब में मुहाली से खबर आ रही है जहां 24 घंटे में दूसरा धमाका हुआ है इंटेलिजन्स दफ्तर के बाहर धमाका और अब से कुछी मिंटो पहले कुछी देर पहले ये दूसरा धमाका हुआ है इंटेलिजन्स ओफिस के बाहर ब्लास्ट होने की जानकारी मिल रही है तो पंजाब में लगातार इस तरीके की खबरे आ रही है सुरक्षा को लेकर सवाल उठ रहे है और 24 घंटे में दूसरा धमाका होना चिंता बढ़ाने वाली बात है इंटेलिजन्स दफ्तर के बाहर ब्लास्ट की खबर पंजाब के मुहाली से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको हम दिखा रहे है RPG से धमाके की आशंका जताई जा रही है हमले में बिल्डिंग के शीशे तूटने की जानकारी मिल रही है और ये पहला जो धमाका कल रात हुआ था उसकी जानकारी हम आपको दे रहे हैं और साथ ही जो दूसरा धमाका हुआ है उसकी तस्वीरे भी और शुरुवाती जानकारी भी आनी शुरू हो गई है तो आप देखिए 24 घंटे के अंदर दो धमाके होते हैं पंजाब के मुहाली में कल रात जो धमाका हुआ था उसकी तस्वीरे और जानकारी हम आप तक लगातार पहुचा रहे हैं आज दुपहर अपसे कुछ देर पहले ये दूसरे धमाके की जानकारी और तस्वीरें नूज एजनसी एनाई के हवाले से ये खबर मिल रही है कि मुहाली में थोड़ी देर पहले दूसरा धमाका हुआ समाचार एजिंसी एएनाई के हवाले से ये खबर हम आपको दिखा रहे है कि मुहाली में 24 घंटे के अंदर ये दूसरे धमाके की जानकारी मिल रही है जो अब से थोड़ी देर पहले हुआ है और कल रात जिस तरीके से धमाका हुआ था उसकी जानकारी भी हम आप तक लगातार पहुचा रहे है और इस बीच अब से कुछ देर पहले दूसरे धमाके की भी जानकारी न्यूज एजिंसी एएनाई के सौजर ने से मिल रही है समचार एजिंसी एएनाई के हवाले से ये खबर मिल रही है कि 24 घंटे के अंदर कल रात एक धमाका हुआ और 24 घंटे के अंदर अब से कुछ देर पहले दूसरे धमाके की भी जानकारी मिल रही है जली इस वक्त की बड़ी खबर 24 घंटे के अंदर मोहाली में दूसरा धमाका हुआ है ये कल रात को धमाका हुआ था 18 गंटे से उपर चले हैं अभी भी जो पुलिस के डी जी पी ये पंजाब के वो इस पश्ट नहीं कर पायते की आतंकी अमला है के नहीं है लेकिन इस बीच दूसरा एक और थमाका इस वक्त ये जो तस्वीरे आप देख रहे हैं कुछी देर पहले की तस्वीरे हैं जब इंटेलिजेंस दफ्तर के बाहर जहां जाडियां हैं जहां खास है उस इलाके को तलाशा जा रहा था और उसके बाद का जा रहा है कि इसी तलाशी के वक्त कोई असला या पर इसी तलाशी के वक्त जो है एक बलास्ट की और खबर आई है 11 लोगों को हिलासत में भी लिया गया है पंजाभ पुलिस ने प्रेस कॉफरेंस भी की लेकिन इस बीच में अगर इंटेलिजेंस थी तमाम लीट्स थी जो कि पंजाभ पुलिस कह रही है सुबा से कि उनके पास तमाम लीट्स है आपको बहुत जल्दी बता दिये जाएगा कि कैसा धमाका है अब ऐसे में ये दूसरा धमाका किस तरीके का है कितनी इंटेंसिटी का है और ये दूसरा धमाका क्या उसी पहले धमाकी का एक हिस्सा है जो कल शायद फट सकता था और वो फटा नहीं कोई रॉकेट नुमा जो चीज थी तो तमाम जो चीजें उसको लेकर के फ रहा था क्योंकि कल जो ब्लास्ट हुआ था वह अच्चे खाशी इंटेंसिटी का ब्लास्ट था यार लॉक्ल किया गया था और उसके बाद आज अब से कुछी देर पहले यह second blast report किया गया है यह second blast report किया है जो है इस वक्त हमlls यह कह सकता है कि कम से कम गंभीर जिस तरी के से एक के बाद एक के ay तो है किस तरीके से हुआ धमाक हम आपको बादा सब्सक्राइब कर नहीं हो और नहीं हैं ग talus को दरूएंगा होता है इंछिए इंटेलिजेंस perfectly हेड़कोर्टर में महाली में जिसमें बखायदा खड़की के शीशे टक तूर जाते हैं अंदर कोई मौचूद नहीं था आज पुलिस के रही है किस पे कोई नुकसान नहीं हुआ है किसे तरीके के वहाँ पर परसनल मौचूद नहीं थे वहाँ पर आफिसर्स मौचूद नही तीसरी मंजिर पर बहुत जोरदार आवाज आई धमाका हुआ खिड़कियां टूट गई खिड़कियों के शीशे टूट गए और फिर उसके बाद NIA की टीम भी एक्शन में आ गए कि आखिरकार ये धमाका किस वज़ा से हुआ है वहीं जांच सभी पहलों पर की जा रही थी आज तलाशी ली जा रही थी आसपास के पूरे इलाखे को सील कर दिया गया है और इसी तलाशी के दौरान ये खबर आई कि एक और थमाका हुआ है अब भी तलाशी वहाँ पर रुकी नहीं है अब भी तलाशी चल रही है